Hello friends, Raina's creativity channel में आपका स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं masala kaju namkeen, जो कि बहुत ही अमेजिंग और tasty दिख रही है ना आपको, बिल्कुल बढ़िया टेम्पटिंग है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और बनाते हैं masala kaju। तो चलिए फ्रेंड्स, इसके लिए हमने ले लिए मैदा। ये हमने आधा किलो मैदा लिए। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, नमक नमक डालेंगे हम इसमें फ्लेवर के लिए अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और फिर इसमें हम आधा किलो मैदा लिए है तो उसका हमें वन फोर्थ हिस्सा इसमें देसी घी जाएगा। तो ये मैंने मेल्ट करके देसी घी डाल दिया है। 125 ग्राम है वज़न में। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से बिल्कुल मोइन लगा लेंगे। और इसका मोइन का ही होना ज़रूरी होता है, इसी से हमारी कोई भी नमकीन वगैरह होती है, मठरी वठरी, वो उसमें खस्तापन मोइन की वजह से ही आता है। तो हमारा मोइन बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। और इसे अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे हम। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें अच्छे से बिल्कुल मैदा में मिक्स कर लेना है। और ये मुट्ठी बांध के देख रहे हैं तो ये मुट्ठी बांध रही है, तो इसका मतलब है कि हमारा लग चुका है मोइन पूरा अच्छे से। अब हम इसमें पानी डाल के इसे मैदा लगा लेते हैं इसकी। तो हमें इसे वैसे ही सख्त लगाना है, मैदा वगैरह का लगता है ना, उसी तरीके से हमें इसका भी मैदा लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी भी मैदा अब फटाफट से हम पानी लगा के लगा के तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसका मैदा लगा के तैयार कर लेना है पूरा। और हम इसे ढक के रख देंगे। और फिर इसके लिए हम काजू के लिए मसाला तैयार करेंगे, जो कि बहुत ही अच्छा और tasty मसाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए हमने लिया है चम्मच काली मिर्च ले लिए और इसमें हम दो तीन चम्मच हम डालेंगे अमचूर पाउडर। ये मैं थोड़ा ज़्यादा बना के रख रही हूँ और आगे भी काम आ जाएगा। तो इसमें अमचूर पाउडर डाल दिया मैंने, जिसमें मैंने अमचूर पाउडर डाला है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा रेगुलर साल्ट और थोड़ा सा मिर्च पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, बढ़िया सा कलर भी आएगा इससे और फ्लेवर भी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप फ्लेवर के हिसाब से अपने हिसाब से ऊपर नीचे कर लीजिएगा जैसा आपको चाहिए, खट्टा और चटपटा, उस हिसाब से आप नमक ज़्यादा कम कर सकते हैं, मिर्च मसाले। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें हींग डाल दूँगी मैं इसे और थोड़ा सा डालेंगे हम चाट मसाला। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला बनके हो गया तैयार। अब हम इसके लिए काजू तैयार कर लेते हैं। तो मैंने ये लोई काट लेंगे इसकी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने लोइयाँ काट के रख ली। अब इसको बोल बेलेंगे, अच्छे से अच्छे से गोल करके स्मूथ कर लेते हैं हम इसको।
फिर इसको हम अच्छे से बेल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से स्मूथ करके और इसकी हम जितनी थिकनेस आपको रखनी है काजू की, उस हिसाब से आप मोटा रख सकते हैं। आप चाहें तो मोटा बना सकते हैं, चाहे तो मैंने थोड़ा मीडियम बनाया है, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला बनाया है। इस तरीके से हमारा ये लोई हम बेल लेंगे अपने अकॉर्डिंग जिस तरह से आपको चाहिए थिकनेस इसकी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी लोई भी अब रोटी भी इसकी बिल गई है अच्छे से। अब इसका हम काजू कट करना स्टार्ट करेंगे। तो हम एक ढक्कन ले लेंगे, इतनी थिकनेस रखी है मैंने, तो एक ढक्कन ले लिया है, इससे मैं काजू कट कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम काजू फटाफट से कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमने सारे काजू देख लीजिए आप, इस तरीके से कट कर लेने हैं। मैं इसमें नमकीन में और अच्छे अच्छे शेप बना के दिखाऊंगी आपको। मैंने एक इसमें फ्लावर भी बताया है आपको, आगे मैं भी दिखाऊंगी अगर आपको वो दिखना हो बनता है तो मैं आपको दिखाऊंगी। अगर आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट करिए, तो मैं उसकी भी शेप आपको बनाना सिखाऊंगी। तो मुझे फ्लावर और भी तरीके के, कई तरीके के बनाने आते हैं जो कि बहुत खूबसूरत लगते हैं। अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं उसकी भी रेसिपी आपको दूंगी किस तरह से बनते हैं। बेस तो यही रहता है, बट उसकी डिज़ाइनिंग थोड़ी अलग हो जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारे काजू काट लेने हैं हमें सारे। बहुत इजी है, कुछ भी नहीं है इसमें। आराम से इसे ढक्कन से हम मून शेप हम कट कर लेंगे, हमारे काजू तैयार हो जाते हैं इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने सारा कट कर लिया है फटाफट से। इसी तरीके से हम सारी लोइयाँ बेल के कट कर लेंगे, क्योंकि सेकने में काफ़ी सारा डाल के ही सिकता है, थोड़ा थोड़ा में नहीं सिकता है, तो हम सारी बेल के रख लेंगे, फिर हम आराम से सेकेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सारी कटिंग कर ली है और ये बीच में से डिज़ाइनिंग कट कट के बचती है, फिर ये हम दूसरी लोई में ऐड कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरीके से हमारी कट गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करा करें और अपने दोस्तों में शेयर करा करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस करें और मेरी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे, इसलिए बेल बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम इसको फिर लोई, दूसरी लोई में ऐड कर लेंगे। इसी तरीके से हमने सारी बेल के तैयार कर लेने हैं। मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है क्योंकि फिर वही चीज़ मेथड बार बार क्या दिखाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने सारे काजू कट करके रख लेने हैं। फिर जब सारे मिल जाएंगे तब हम इनको सेक लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे काजू भी अब कट के तैयार हो चुके हैं और हमारा अब ऑयल भी हो गया है गरम। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम सारे डाल देंगे काजू जितने इसमें आ जाए। तो मैंने ये इस तरीके से इसमें डाल दिए हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमें बिल्कुल स्लो आँच रखनी है, धीमी धीमी आँच में सेकना है, नहीं तो ये ऊपर से सिक जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो इस बात का खासा ध्यान रखें। बस इसका सेकने पे ही सारा डिपेंड करता है कि अच्छा सिक जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हम थोड़ा थोड़ा करके डालते रहेंगे जहाँ पे हमें जगह देखती जा रही है। अभी जगह है, काफ़ी झाग है तो समझ में नहीं आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मैं बोल रही थी, मैंने ये शेप बनाई है, बिल्कुल मोगरे के फूल जैसी शेप है ये। छोटे छोटे मोगरे के गजरे बनते हैं, उस तरह की शेप है। अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे को कमेंट करिएगा तो मैं इसका भी डिज़ाइनिंग आपके साथ शेयर करूँगी किस तरह से ये बनता है। बहुत ही क्यूट लगता है, बहुत ही अमेजिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी काजू भी सिक रहे हैं, थोड़े से सिक गए हैं। और अब थोड़ा धीमे धीमे आँच में अब इस थोड़ा सा बस कलर और आना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारे काजू भी मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रखा था। तो ये हमारे काजू इस तरह के इस कलर में आपको सेकने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे काजू हो गए हैं तैयार। इस तरीके से निकाल लेंगे हम सारे काजू। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने मस्त लग रहे हैं ये, बिल्कुल मून शेप में बहुत ही प्यारे बने हुए हैं और खाने में भी उतने ही मज़ेदार और टेम्पटिंग है। मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद है। आप भी सोली बनाइए अपनी फैमिली के लिए, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और बहुत इजी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे काजू सिक्के हो गए हैं तैयार सारे। मैं सारे निकाल लेती हूँ, फिर इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, ये भी हमारे काजू सिक चुके हैं और इसी तरीके से हम और भी डाल के वो भी सारे काजू हम फ्राई करके और निकाल लेंगे फटाफट से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे सारे काजू अब भी फटाफट से सिक के तैयार हो चुके हैं। हाँ, निकाल ये हमारे ये भी काजू अब सिक के तैयार हो गए, दूसरे साइड दूसरे गान के भी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे काजू सिक्के हो गए तैयार। तो देखिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो ऐसी सिंपल भी रख सकते हैं, ये भी बहुत टेस्टी लगते हैं। बट हम आज मसाला काजू बनाने चाह रहे हैं, तो अब हम इसमें गर्म में ही मसाला ऐड कर देंगे। और इसमें थोड़ा सा ऑयल मैं मिक्स कर दूँगी, क्योंकि थोड़ा सा ड्राई हो गया है ना, तो इसमें मिक्स होके तैयार नहीं हो रहा है। तो मैं साथ में थोड़ा सा एक दो टीस्पून ऑयल भी ऐड कर दूँगी, जिससे कि ये मसाला अच्छे से मर्ज हो जाए। ये भी एक ट्रिक है, तो आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो देखिए कितना अच्छा मसाला कोट हो गया है इस ऑयल लगाने से, क्योंकि जब हम निकालते हैं तो सारा ऑयल एब्जॉर्ब हो जाता है, तो वो ड्राई हो जाते हैं, तो मसाला इसमें कोट नहीं हो पाता है अच्छे से। तो आप ये ट्रिक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये भी खुद मैंने एकदम से सोचा कि यार कैसे कोट किया जाए, तो फिर मैंने इसमें ऑयल डाल दिया। पानी तो हम लगा नहीं सकते हैं, ख़राब हो जाएगा, तो मैंने ऑयल लगा दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे का मसाला काजू बनके हो गए तैयार, मस्त टेम्पटिंग लग रहे हैं ना, बिल्कुल गजब मज़ेदार हमारे मसाला काजू बनके तैयार हो गए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.